हे सबसे पहले दोस्तों आप सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं। और अब मैं बात कर रही हूं आपके PGCIL यानी कि power grid corporation of India limited में DT यानी कि डिप्लोमा ट्रेनिंग के रिजल्ट को लेकर। 425 वैकेंसी का ये रिजल्ट आने में डिले क्यों हो रहा है, जो आपकी इलेक्ट्रिकल, सिविल और इलेक्ट्रॉनिक्स जो पोस्ट निकली थी वही मैं बताने जा रही हूँ, क्योंकि कैंडिडेट काफ़ी परेशान है कि आंसर की जो है जब भी तीन दिन बाद जो है आउट हो गई थी, यानी कि आठ दिसंबर को तो इसकी आंसर की आउट हो गई थी, पाँच दिसंबर को जो है एग्ज़ाम था और फिर रिज़ल्ट इतना डिले क्यों हो रहा है, मैंने पता लगाया है, इसलिए ही ये वीडियो बनाई है। और हाँ, कुछ कैंडिडेट जो है कमेंट करते हैं कि अलग अलग रीज़नों की क्या कट ऑफ रहेगी, तो देखो दोस्तों आप जो है फुल वीडियो वॉच नहीं करते हो, इसलिए आप लोगों के जो है ये डाउट जो है बने रहते हैं, वरना मैंने जो वीडियो बनाई है उससे पहले भी आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बताया है। फिर भी मैं एक बार जो है रिवाइज़ कर देती हूँ कि क्या कट ऑफ जो है रहने वाली है, और फिर जो है मैं आपको रिज़ल्ट को डिले होने का भी रीज़न बताऊँगी कि रिज़ल्ट जो है कब आएगा और कब आपका मेडिकल एग्ज़ाम होगा। उससे पहले मैं आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरे चैनल पर आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से आज जो है नाइन थाउजेंड सब्सक्राइबर कर पाई हूँ, तो 200 सब्सक्राइबर की और नीड है दस हज़ार होने के लिए, तो आप प्लीज़ सपोर्ट कर सकते हैं अगर आपको लगता है तो, ठीक है। चलिए मैं बात कर लेती हूँ जो आपका एग्ज़ाम हुआ था जिसमें आपका टी के टी यानी कि टेक्निकल नॉलेज और आपका एस ए टी यानी कि सुपरवाइजरी एप्टीट्यूड टेस्ट 120 मार्क्स का हुआ था, उसके अकॉर्डिंग जो है कट ऑफ जो है अलग अलग रीजन की जो है क्या रहने वाली है। तो सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ नॉर्थ रीजन में, नॉर्थ रीजन वन की, ठीक है। रिपीट कर रही हूँ कट ऑफ आप देख लेना क्या रहने वाली है। तो यू आर की मैं बात करूँ यानी कि जनरल कैटेगरी की 80 रहने वाली है, ओबीसी की जो है 70 रहने वाली है, एससी की 60 और ईएसएम यानी कि ई एक्स सर्विसमैन की जो है 50 रहने वाली है। नेक्स्ट मैं बात करूँ नॉर्थ रीजन टू की, तो यू आर की जो है 70 रहेगी, ओबीसी की 60 रहेगी और एससी की 50 रहेगी। मैं बात करूँ नॉर्थ रीजन थ्री में तो यू आर की 75, ओबीसी की 63, एससी की 58, एसटी की 50 रहेगी। बात करें आपकी ईस्ट रीजन की, तो ईस्ट रीजन की यू आर में 75, ओबीसी की 65 और एससी की 58 रहने वाली है। ये ईस्ट रीजन में टू जो है आपका यू आर की 68, ओबीसी की 55, एससी की 50, एसटी की 45 रहने वाली है। वेस्ट रीजन वन में जो है यू आर की 76, ओबीसी की 66 और एससी की 55 रहने वाली है। वेस्ट रीजन टू की मैं बात करूँ तो यू आर की 70, ओबीसी की 60 और एससी की 50 रहने वाली है। और साउथ रीजन का तो एग्ज़ाम नहीं हुआ था, कैंसिल हो गया था। चलिए अब ये तो रहा आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ को लेकर। अब मैं बात कर लेती हूँ रिजल्ट डिले होने का जो है रीज़न क्या है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, मैं जो मैंने पता कराया है उसमें तो ऐसी कोई ख़ास बात निकली नहीं है, बस ये कह रहे हैं कि आपका रिज़ल्ट जो है बनकर जो है तैयार हो चुका है। हाँ, PGCIL का जो है डिप्लोमा ट्रेनिंग का रिज़ल्ट जो है मिनिमम जो है ये बता रहे हैं कि डेढ़ दो मंथ में ही जो है आ जाता है अप्रोक्स। तो अभी तो इतना टाइम भी नहीं है जो आप जो है अपना पेशेंस लेवल जो है खो रहे हो, ठीक है।
बहुत से रिज़ल्ट ऐसे होते हैं, अगर आप यूपी ट्रिपल एस सी को लेके चलोगे, वहाँ कैंडिडेट पाँच पाँच छः छः साल जो है बर्बाद हो जाते हैं यूपी ट्रिपल एस सी के। और आपके तो फिर डेढ़ दो मंथ में आपका रिज़ल्ट ये डिक्लेयर हो ही जाएगा। तो जो मैंने इन्फॉर्मेशन निकाली है उसके अकॉर्डिंग तो वो कह रहे हैं कि बीस से अट्ठाईस फरवरी के अंतर्गत जो है, सॉरी, बीस से अट्ठाईस जनवरी के अंतर्गत जो है आपका रिज़ल्ट जो है आ जाएगा। अब पता नहीं भाई जो ये कहते हैं वो कितना सच है, मैं तो कोई भाग्य विधाता हूँ नहीं, मतलब कोई रिज़ल्ट विज़ल्ट लिखने वाली तो हूँ नहीं, ना ही मेरे मैं आपका रिज़ल्ट जो है निकालने वाली हूँ। जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो आपको कह देती हूँ, फिर भी आप लोग कहते हो फेक वीडियो, क्या है इसमें फेक, मुझे ये बता दो, ठीक है। जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिलती है वो मैं आप लोगों तक प्रोवाइड कर देती हूँ। हाँ, तो उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि मेडिकल होने में टाइम नहीं लगेगा, मेडिकल फिफ्टीन डेज़ के अंदर जो है आपका हो जाएगा। जो भी थोड़ा बहुत डिले हो रहा है वो आपका रिज़ल्ट आने में ही डिले हो रहा है, तो हो सकता है आपका इसी जनवरी में जो है रिज़ल्ट जो है आउट हो जाए, ठीक है, बाईस से अट्ठाईस जनवरी के लगभग। और नहीं होता है तो फरवरी में तो आपका रिज़ल्ट आ ही जाना है, फरवरी के फर्स्ट वीक तक, ठीक है। तो ये थी आपकी रिज़ल्ट और की और मेडिकल एग्ज़ाम की अपडेट, ठीक है। और डी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आगे चल के आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे वो भी मैं वीडियो बनाऊंगी, इसलिए आप चैनल को हो सके तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि पूरे यूट्यूब चैनल पर आपको PGCIL की कोई भी जो है अपडेट नहीं दे रहा होगा। अभी के लिए इतना ही, thank you so much this video.